नमस्कार, VKB NEWS के सुबह के प्राइम टाइम में आपका स्वागत है। अब रुक करते हैं आज के हेडलाइंस पर। मुंबई के डोंबिवली गैंग rape मामले को पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने बेहद चिंताजनक बताया। नेता विपक्ष फडणवीस ने घटना पर जताया दुख। Nagpur शहर में डेंगू के साथ मलेरिया ने मचाया कोहराम, प्रशासन की लापरवाही से मरीज संख्या बढ़ी। और पेंच रिजॉर्ट में दो घंटे के लिए प्रख्यात शो बिग बॉस की हुई शूटिंग, कई कलाकार पहुंचे और नामों की हो सकती है घोषणा। और अब खबरें विस्तार से। महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई के डोंबिवली में हुए गैंग rape के मामले में बेहद गंभीर और संवेदनशील है, जिस पर गृह विभाग और पुलिस ने विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है। ये कहना है राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री व वर्तमान में विधानसभा नेता विपक्ष देवेंद्र फडणवीस का, जो Nagpur एयरपोर्ट पर मीडिया से बातचीत के दौरान बोल रहे थे। इस दौरान देवेंद्र फडणवीस ने ओबीसी आरक्षण के विषय पर भी अपने मत स्पष्ट किए।
ओबीसी आरक्षणाच्या संदर्भातला जो काही अध्यादेश आहे हा पहिल्यांदा ज्या स्वरूपात पाठवला होता त्या स्वरूपामध्ये तो जर मंजूर झाला असता तरीही कोर्टातनं त्याच्यावर स्थगिती आली असती, म्हणून राज्यपालांनी ते सरकारच्या लक्षात आणून दिलं. सरकारने सुधारित अध्यादेश राज्यपालांकडे पाठवला. त्याच्यानंतरची माहिती आत्ता माझ्याकडे नाही आहे. आपल्या माहितीकरता एकतर इम्पेरिकल डेटा नाही, तो सेन्सस डेटा आहे. इम्पेरिकल डेटाच्या संदर्भात मागच्या सी एम समोरच्या बैठकीतच खुलासा झालेला आहे आणि त्यामुळेच अशा प्रकारचा अध्यादेश सरकारने काढला आहे. आणि सगळ्यात महत्त्वाचं, आज सर्वोच्च न्यायालयामध्ये केंद्र सरकारने वेळ मागितलेली नाही, राज्य सरकारने चार आठवड्याची वेळ मागून घेतली आहे. त्यामुळे कृपया तुमची माहिती सुधारित करा. आज बाळासाहेब थोरात आणि नाना पटोले यांनी माझी भेट घेतली आहे आणि त्यांनी मला विनंती केली आहे की राज्यसभेची निवडणूक बिनविरोध व्हावी.
या संदर्भात जरूर मी त्यांना सांगितलं की आमची कोर कमिटी, प्रदेशाध्यक्ष या सगळ्यांशी आम्ही चर्चा करू आणि त्यानंतर या संदर्भातला अंतिम निर्णय आम्ही घेऊ. बारा आमदारांचा वगैरे विषय या ठिकाणी काही नाही. भारतीय जनता पार्टी सौदेबाजी करत नाही. काही पत्रकारांना अलीकडच्या काळामध्ये पतंग उडवायची सवय झाली आहे, त्यांनी उडवलेल्या या पतंगी आहेत. मी एवढंच सांगतो, आमचे बारा आमदार जे सस्पेंड केले आहेत ते नियमबाह्य आहे. आम्ही त्या संदर्भात कोर्टात गेलो आहोत. आम्ही कोर्टातही लढाई लढू आणि बाहेरही लढाई करू. आम्ही संघर्ष करणारे लोक आहोत, सौदेबाजी करणारे आम्ही लोक नाहीत. मला असं वाटतं की ही घटना अतिशय गंभीर आहे आणि अशा गंभीर घटना घडल्यानंतर सत्तारूढ पक्षाच्या वतीनं ज्या प्रकारची प्रतिक्रिया दिली जाते, सत्तारूढ पक्षाच्या वतीनं ज्या प्रकारे वेगळ्या वेगळ्या राज्यांकडे बोट दाखवलं जातं, मला असं वाटतं ही असंवेदनशीलता आहे, असंवेदनशीलता आहे. त्यामुळे अशा प्रकारच्या असंवेदनशील लोकांकडनं कुठलीही अपेक्षा मी बाळगत नाही.
सामन्यामध्ये आज राज्यपालांवर टीका करण्यात आली.
सामन्यामध्ये जी टीका केलेली आहे ती दर्जाहीन टीका आहे. राज्यपालांच्या पदाचा सन्मान हा समजून घेतला पाहिजे. आणि सर्वात महत्त्वाचं असं आहे की ती टीका करताना राज्यपालांनी चूक दाखवून दिली आणि ती तुम्हाला सुधारावी लागली, यामुळे जी मळमळ आणि तळमळ दिसते आहे ती या टीकेतनं दिसते आहे. पण अशा प्रकारची कितीही जहरी, घाणेरडी आणि खालच्या दर्जाची टीका केली तर त्यातनं टीकाकारांची प्रवृत्ती दिसते, त्यातनं राज्यपालांचं किंवा त्या संस्थेचं कुठलंही वाकडं होत नाही.
बलात्कार केला आहे राज्यामध्ये कुठेतरी महिला सुरक्षित असल्याची वातावरण निर्माण झालं.
नाही, डोंबिवलीची घटना ही अतिशय शॉकिंग आहे, अतिशय धक्कादायक आहे आणि अशा प्रकारची घटना उघडकीस आल्यानंतर निश्चित राज्यामध्ये एक भयाचं वातावरण तयार झालेलं आहे. सातत्याने या वाढत्या घटना या चिंताजनक आहेत. मला असं वाटतं की सरकारने, गृह मंत्रालयाने आणि पोलिसांनी याच्यामध्ये विशेष लक्ष घालण्याची आवश्यकता आहे. आणि डोंबिवलीसारखा भाग जो साधारणपणे, अ, एक शांत भाग समजला जातो, अशा भागात ही घटना होणं हे देखील मला असं वाटतं की अतिशय धक्कादायक अशा प्रकारचं आहे. त्यामुळे सरकारने याच्यामध्ये तात्काळ लक्ष घालावं आणि विशेष एफर्ट्स घेतले पाहिजेत अशी आमची मागणी आहे.
साफ पानी में पनपने वाले डेंगू के मच्छर ने पूरे विदर्भ में आतंक मचा रखा है। अब स्थिति ये है कि खराब पानी में पनपने वाले मलेरिया के मच्छरों ने भी लोगों को हलाकान करना शुरू कर दिया है। गत वर्ष की तुलना में इस बार इनकी तीव्रता कुछ ज्यादा ही है। पिछले वर्ष पूर्व विदर्भ में मलेरिया के सात हजार इक्यावन मरीज मिले थे, जबकि जनवरी से लेकर अब तक यानी करीब साढ़े नौ महीने में सात हजार आठ से अधिक मरीज मिले हैं। इतना ही नहीं, इस कालावधि में 12 मरीजों की जान भी चली गई।
स्वास्थ्य विभाग पुणे कार्यालय से मिली जानकारी के अनुसार विभाग में 1 जनवरी से 31 दिसंबर तक 2020 तक सात हजार इक्यावन मरीज मिले थे। इनमें सर्वाधिक छह हजार चार सौ पचासी मरीज अकेले गढ़चिरौली जिले में थे। वहीं भंडारा में 14, गोंदिया में तीन सौ सैंतालीस, चंद्रपुर ग्रामीण में एक सौ छियानवे, Nagpur ग्रामीण में तीन और सिटी में छह मरीज मिले थे। चंद्रपुर सिटी और वर्धा जिले में कोई भी मरीज नहीं मिला था। एक जनवरी से 14 सितंबर 2021 तक 7,811 मरीज मिले हैं। इनमें सबसे अधिक 7,300 मरीज अकेले गढ़चिरौली जिले में मिले। वहीं भंडारा में सात, गोंदिया में तीन सौ इक्यासी, चंद्रपुर ग्रामीण में 111, Nagpur ग्रामीण में पाँच, सिटी में चार, वर्धा जिले में तीन मरीज मिले हैं। गत वर्ष की तरह ही इस बार भी चंद्रपुर शहर में एक भी मरीज नहीं मिला। पिछले दो वर्ष से चंद्रपुर शहर में मलेरिया का कोई भी मरीज नहीं मिलने पर मनपा द्वारा मरीजों का पंजीयन किया जा रहा है या नहीं, इस पर संदेह बना हुआ है। जानकार मानते हैं कि मलेरिया जैसी बीमारी का इलाज आसानी से हो जाता है। यही वजह है कि टेस्ट रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद मरीज डॉक्टरों से दवाई लेकर घर पर ही इलाज करा लेते हैं। इस वजह से मलेरिया के मरीजों की संख्या मनपा और स्वास्थ्य विभाग के पास दर्ज नहीं होती, जबकि सरकारी नियमानुसार नोटिफाइड बीमारी होने से संबंधित डॉक्टर द्वारा महानगर पालिका या स्वास्थ्य विभाग को जानकारी दी जानी चाहिए। इस हिसाब से देखा जाए तो मरीजों का आंकड़ा और बढ़ सकता है।
महानगर पालिकाओं में तीन सदस्यीय प्रभाग पद्धति की घोषणा होने के बाद कांग्रेस, बीजेपी सहित तमाम राजनीतिक दल भले ही इससे किसी तरह का फर्क नहीं पड़ने का दावा कर रहे हो, लेकिन वर्तमान पार्षदों का पूरा भाग्य निकट भविष्य में उजागर होने वाले प्रभाग रचना और आरक्षण पर निर्भर रहेगा। इससे वर्तमान पार्षदों और कार्यकर्ताओं में हड़कंप सा मचा हुआ है।
जानकारों के अनुसार राज्य चुनाव आयोग ने वार्ड रचना की तैयारियां शुरू कर दी है। वार्ड रचना के अनुसार तीन वार्ड को जोड़कर प्रभाग की रचना होगी। चूंकि रचना वर्ष 2011 की जनसंख्या के आधार पर होनी है, अतः एक प्रभाग 42 से पैंतालीस हजार मतदाताओं का होने का अनुमान लगाया जा रहा है, जिससे निर्दलीय के रूप में चुनाव में उतरना किसी के लिए भी आसान नहीं होगा। राजनीतिक जानकारों के अनुसार महानगर पालिका में बीजेपी 15 वर्षों से सत्ता में है। प्राकृतिक नियमों के अनुसार सत्ता पक्ष के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी होना कोई नई बात नहीं है। चूंकि 15 वर्षों से शहर के विकास में उपलब्धियों के साथ जाना आसान नहीं है, अतः बीजेपी के लिए ही सबसे अधिक खतरा माना जा रहा है। इसके अलावा लंबे समय से कुछ कार्यकर्ता कभी न कभी राजनीति की मूलधारा में आने का मौका मिलेगा, इस आस में बैठे हुए हैं। भाजपा का वर्ष 2017 में अब तक मनपा में सर्वाधिक अच्छा प्रदर्शन रहा है, जिसमें 108 प्रत्याशी चुनकर आए थे, किंतु वर्तमान परिवेश में यह संभव दिखाई नहीं दे रहा है। यही कारण है कि इस चुनाव में भाजपा के लिए सर्वाधिक खतरा होगा। उल्लेखनीय है कि अंतर्गत गुटबाजी के चलते वर्ष 2017 में हुए मनपा के आम चुनाव में कांग्रेस को बड़ा खामियाजा भुगतना पड़ा था। तमाम विपरीत परिस्थितियों के बावजूद स्वयं के बल पर कई प्रत्याशियों का प्रदर्शन अच्छा तो रहा, लेकिन पार्टी में एकजुटता नहीं होने से इसका सीधा असर जीत पर पड़ा। वर्तमान में कांग्रेस के जो पार्षद है, व्यक्तिगत रूप से उनके प्रभाग में पार्षदों का प्रबल जनाधार है। ऐसे में उनके खिलाफ दूसरे दल की दाल गलना टेढ़ी खीर होगा।
बिग बॉस का इंतजार लोगों को बेसब्री से रहता है। बिग बॉस 15 का प्रसारण 2 अक्टूबर से होना है। इस बार विदर्भ वासियों के लिए यह खास होने वाला है, क्योंकि इसकी शूटिंग पेंच खवासा में भी 2 घंटे की हो रही है। यह अलग बात है कि सलमान खान नहीं आ रहे हैं, लेकिन कई स्टार कलाकार शूटिंग में हिस्सा ले रहे हैं।
सलमान खान इन दिनों टाइगर जिंदा है की शूटिंग के सिलसिले में रूस में है। पेंच स्थित रिजॉर्ट्स वनराज में सेट लगाया गया है और गुरुवार को शूटिंग भी हुई। संचालक क्षितिज अग्रवाल ने बताया कि अभी कार्यक्रम गुप्त रखा गया है, लेकिन जो जानकारी है उसके अनुसार यहाँ पर बिग बॉस के पहले होने वाले कार्यक्रम की शूटिंग होगी, जिसमें उम्मीदवारों के नामों की घोषणा की जाती है। इसलिए कलाकारों के नामों को अभी गुप्त रखा जा रहा है। कई कलाकार Nagpur पहुंच चुके हैं। रिजॉर्ट्स में जो बैनर लगाए गए हैं उनमें सलमान का फोटो है और थीम दी गई है, संकट इन जंगल, फैलाएगा दंगल पर दंगल। संभवतः इस थीम के कारण ही जंगल में शूटिंग रखी गई है। संभव है यहाँ पर पूरे कार्यक्रम की आरंभिक भूमिका की शूटिंग हो। आयोजकों की ओर से अभी यह स्पष्ट नहीं किया गया है। आयोजकों को केवल यह बताया गया कि रात में कुछ कलाकार आएंगे और शूटिंग करेंगे, लेकिन कलाकार कौन होंगे ये स्पष्ट नहीं हो पाया। बिग बॉस सीजन 15 में रुबीना दिलायक, गौहर खान, श्वेता तिवारी, प्रतीक सेजपाल, रश्मि देसाई जैसे नाम सामने आए हैं। खवासा में शूटिंग के लिए कलाकारों को ट्राइब थीम में बांटे जाने की भी चर्चा है।
इतवारी के एक कपड़ा व्यापारी को उसी के नौकरों ने बाईस लाख पचास हजार रुपए की चपत लगा दी। प्रदर्शनी में बेचने के लिए दिया गया माल अन्य व्यापारियों को बेचकर रकम अपने खाते में जमा करवा ली। पुलिस ने दयानंद पार्क चौक जरीपटका निवासी कमलेश दयाल दास रावलानी की शिकायत पर मामला दर्ज कर दिया है।
पुलिस ने बताया कि आरोपियों में लालगंज निवासी मनोज प्रकाश देवघरे और आशीष उर्फ नागेश पराते का समावेश है। कमलेश की तीन नल चौक के पंजवानी मार्केट हिंदुस्तान गारमेंट नामक फर्म है। मनोज और आशीष उनकी दुकान पर काम करते थे। वर्ष 2019 से 2021 के बीच गांधी सागर तालाब के समीप रजवाड़ा पैलेस में गारमेंट फेयर आयोजित किया गया था। यह माल बेचने की जिम्मेदारी मनोज और आशीष को सौंपी गई थी। भारी मात्रा में उन्हें माल उपलब्ध करवाया गया था। कुछ दिन पहले कमलेश ने तीन वर्षों के लेन देन का ऑडिट किया। तब पता चला कि मनोज और आशीष ने बाईस लाख पचास हजार रुपए के माल की हेराफेरी की है। आरोपियों ने उनका माल कोराडी के फैशन आउटफिट, अहेरी के एडी कलेक्शन और चंद्रपुर के दिनेश साठे सहित अन्य दुकानदारों को बेच दिया था। उनसे सीधे अपने अकाउंट में पेमेंट करने को कहा और बाईस लाख पचास हजार रुपए पचा गए। उन्होंने मामले की शिकायत तहसील पुलिस से की। पुलिस ने धोखाधड़ी का मामला दर्ज कर जांच आरंभ कर दी।
बीजेपी सरकार की ओर से राजनीतिक लाभ लेने के लिए तीन सदस्यीय प्रभाग पद्धति की शुरुआत की गई थी, किंतु इस तरह की पद्धति से शहर विकास के बारह बज गए। प्रभाग पद्धति जनहित में नहीं होने के कारण इस फैसले पर पुनर्विचार करने की मांग पूर्व मंत्री अनीस अहमद ने मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे और राजस्व मंत्री बाला साहब थोराट को भेजे पत्र में की है।
पूर्व मंत्री अनीस अहमद ने कहा कि एक प्रभाग में एक ही पार्टी के सदस्य पार्षद होने के बावजूद विकास को लेकर कई तरह के आपसी संघर्ष गत समय में देखे गए। पार्षदों में संघर्ष के कारण हमेशा ही महानगर पालिका प्रशासन को बेवजह तनाव में रहकर काम करना पड़ता है। कामकाज की प्राथमिकता तय करने के लिए प्रशासन और अधिकारियों को पसीने छूट जाते हैं। उन्होंने कहा कि तीन सदस्यीय प्रभाग पद्धति के पूर्व अनुभव कटु रहे हैं। बड़ा प्रभाग होने के कारण कई बार पार्षद समस्या लेकर अन्य पार्षद के पास भेज देते हैं। पार्षदों द्वारा अपनी जिम्मेदारी दूसरों के सिर पर डाली जाती है। ऐसे में जनता को न्याय नहीं मिल पाता है। यहाँ तक कि समस्या का निवारण भी नहीं होता है। छोटी-छोटी समस्याएं हल करने के लिए लोगों को यहाँ वहाँ के चक्कर लगाने पड़ते हैं। इस तरह की प्रभाग पद्धति से Nagpur शहर के विकास पर होने वाले परिणामों को देखते हुए एक सदस्यीय वार्ड पद्धति से चुनाव कराना जरूरी है। उन्होंने कहा कि सामान्य स्तर पर सभी राजनीतिक दल एक सदस्यीय वार्ड पद्धति के समर्थक दिखाई देते हैं। अतः संभव न हो तो कम से कम दो सदस्यीय प्रभाग पद्धति के लिए पुनर्विचार हो।
तो वक्त हो गया छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद।
बाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है,
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए, जो देता है Flywheel Aviation Academy.
जो देता है Flywheel Aviation Academy.
Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel Aviation Academy, 1 degree, 3 job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree or diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, 365 Gandhinagar, LAD College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.
Break के बाद आपका स्वागत है। साथ काम करने वाले कर्मचारी ने एक नर्स को कर्नाटक के नर्सिंग कॉलेज में प्रवेश दिलवाने का झांसा देकर ठग लिया। पुलिस ने सावरबांधे लेआउट बेसा निवासी रंजना गजानन मोहुर्ले की शिकायत पर मामला दर्ज कर लिया। आरोपी कोटरकरा केरल निवासी निबिन सोमराजन और वर्धा निवासी पूजा भगत का समावेश है।
पुलिस ने बताया कि रंजना ऑरेंज सिटी अस्पताल में नर्स है। 20 मई 2019 से 24 अगस्त 2020 के बीच आरोपी निबिन राजन भी अस्पताल में बतौर ब्रदर काम करता था। इसी दौरान दोनों की पहचान हुई। निबिन ने रंजना को बताया कि जीएनएस नर्सिंग का कोर्स करने के बाद उसे अच्छी नौकरी मिल सकती है। उसने बताया कि कर्नाटक के मैसूर में स्थित Gyanodaya institute of nursing Raman college में वह प्रवेश करवा सकता है। इसके लिए निबीन ने पहले पच्चीस हजार रुपए लिए। बाद में उसने ऑरेंज सिटी अस्पताल से काम छोड़ दिया। कॉलेज की फीस भरने के नाम पर उसने वर्धा में रहने वाली अपनी पत्नी पूजा भगत के खाते में उनहत्तर हजार रुपए जमा करवाने को कहा। कुल चौरानवे हजार रुपए लेने के बाद निबिन ने प्रवेश पत्र भेजा। रंजना ने मैसूर जाकर कॉलेज के प्राचार्य से मुलाकात की। उन्होंने बताया कि उनके नाम पर एडमिशन के लिए केवल दस हजार रुपए भरे गए हैं। रंजना ने निबीन से संपर्क किया, उसे बाकी रकम लौटाने को कहा। आरोपी टाल मटोल करता रहा। परेशान होकर रंजना ने मामले की शिकायत बजाज नगर पुलिस से की। पुलिस ने निबिन और उसकी पत्नी पूजा के खिलाफ धोखाधड़ी का मामला दर्ज कर लिया।
मध्य रेल Nagpur मंडल के तहत रेलवे सुरक्षा बल के जवान ने ऑनलाइन शिकायत पर चलती ट्रेन में यात्री को मोबाइल चुराने वाले आरोपी को पीछा कर धर दबोचा। घटना पुलगांव की है। आरोपी का नाम हिवरा पुलगांव निवासी तेजस सहारे बताया गया है। उसके पास से चोरी किया मोबाइल भी जब्त किया गया।
प्राप्त जानकारी के अनुसार Nagpur निवासी करण पोतदार विदर्भ एक्सप्रेस के ए टू कोच में मुंबई तक सफर कर रहे थे। इसी दौरान किसी ने उनका मोबाइल चुरा लिया। उन्होंने रेलवे के ऑनलाइन हैंडल पर इसकी शिकायत की। इस समय ट्रेन पुलगांव पार होने की थी। जानकारी मिलते ही आरपीएफ के रंजन तेलंग, पवन कुमार और नवनाथ ने ट्रेन में तलाशी शुरू कर दी। इसी दौरान एसी कोच के पास खड़ा एक युवक चलती ट्रेन से कूदकर भागने लगा। रंजन, पवन और नवनाथ भी उसके पीछे भागे। करीब 500 मीटर दौड़ने के बाद चोर को तीनों आरपीएफ जवानों ने धर दबोचा। उसके पास से करण से चुराया गया मोबाइल भी बरामद हुआ। पकड़े जाने के बाद आरोपी ने अपना नाम तेजस बताया और चोरी की कबूली दी। उसे तुरंत गिरफ्तार कर आगे की कार्यवाही के लिए मामला जीआरपी को सौंप दिया गया। उक्त कार्रवाई वरिष्ठ मंडल सुरक्षा आयुक्त आशुतोष पांडे के मार्गदर्शन में पूरी की गई।
गुरुवार की दोपहर करीब दो बजे के आसपास जोरदार बारिश हुई। इसी दौरान खेत में काम कर अपने पति के साथ बैलगाड़ी में बैठकर वापस घर लौट रही महिला नरखेड तहसील के रामठी के शिम्पी नाले में आई, बाढ़ के पानी में बह गई। इस हादसे में बैलगाड़ी भी बह गई। पति ने महिला को बचाने का काफी प्रयास किया, लेकिन उसे सफलता नहीं मिली।
बताया गया कि दोपहर को मूसलाधार बारिश होने से गांव के नदी नाले पूरी तरह से भरकर बहने लगे, लेकिन सुबह आसमान साफ होने से रामठी निवासी किसान वामन सवई खेत में मूंगफली तोड़ने के लिए पत्नी के साथ गए थे। इसके अलावा उन्होंने अपने साथ अन्य दो खेत मजदूर महिलाओं को भी लिया था, परंतु दोपहर को अचानक मूसलाधार बारिश की शुरुआत हुई। जब सवई ने देखा कि अब बारिश रुकने वाली नहीं है तो वे पत्नी वंदना और दोनों महिला खेत मजदूरों को अपनी बैलगाड़ी में बिठाकर घर की ओर निकल पड़े। लौटते समय शिम्पी नाला पानी से पूरी तरह भरा हुआ था। इसे पार करते समय बैलगाड़ी सहित सभी बह गए। किसान वामन सवई तैरना जानते थे, उसने दोनों महिला मजदूरों को तो बचा लिया, परंतु अपनी पत्नी को नहीं बचा पाया। घटनास्थल से कुछ ही दूरी पर उसका शव मिला। घटना की जानकारी जलालखेड़ा पुलिस स्टेशन को दी गई। सूचना मिलते ही थानेदार हरिश्चंद्र गावड़े सहित मेंढला के बीट जमादार पुरुषोत्तम धोंडे, शरद घोरमाड़े, तलाठी वहाने, दिवाकर गांजरे, रामटी के पुलिस पाटिल प्रफुल्ल मुसले ने महिला का शव का पंचनामा कर पोस्टमार्टम के लिए जलालखेड़ा रवाना कर दिया।
नीट में हुई धांधली को लेकर पूरे देश भर में हड़कंप मचा है। सीबीआई दिल्ली की टीम ने विगत 12 सितंबर को इस प्रकरण में Nagpur के RK education and career guidance centre के संचालक परिमल कोटपल्लीवार, दिल्ली के दिवाकर रामप्रकाश सिंह और मुन्ना सहित अज्ञात आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज किया था। प्राथमिक जांच में महाराष्ट्र के पांच कैंडिडेट के परिजनों द्वारा कोटपल्लीवार से सेटिंग किए जाने की बात सामने आई है। इसके लिए दो करोड़ पचास लाख रुपए का भुगतान किया जाना था। परिमल ने इन बच्चों को नीट के पास करवाने और देश के नामी मेडिकल कॉलेज में प्रवेश दिलाने के लिए 50 लाख रुपए में डील तय की थी।
नंदनवन मेन रोड के वैरागड़े कॉम्प्लेक्स में स्थित आरके एजुकेशन के कार्यालय में छापा मारकर चेक सहित अन्य दस्तावेज जब्त किए हैं। बताया जाता है कि दिल्ली का दिवाकर के जरिए ही इन बच्चों की जगह बोगस उम्मीदवारों को बैठाने का इंतजाम किया था। इसके लिए रांची के कांके में स्थित शारदा ग्लोबल स्कूल, दिल्ली के रोहिणी सेक्टर 18 में स्थित माउंट आबू पब्लिक स्कूल, मायापुरी के हरिहर नगर में स्थित राजकीय प्रतिभा विकास विद्यालय, शालीमार बाग में स्थित जसपाल कौर पब्लिक स्कूल और रोहिणी के सेक्टर 25 में स्थित रयान इंटरनेशनल स्कूल में स्थित सेंटर पर बोगस उम्मीदवारों को भेजा जाना था। 12 सितंबर को परीक्षा तो हुई, लेकिन एक भी बोगस उम्मीदवार सेंटर में उपस्थित नहीं हुआ। परीक्षा में सेटिंग करवाने के लिए कोटपल्लीवार अपने सहयोगियों के साथ 9 सितंबर को दिल्ली गया था। परीक्षा के तुरंत बाद वह हजरत निजामुद्दीन स्टेशन से राजधानी एक्सप्रेस ट्रेन से Nagpur लौटने वाला था। इसके पहले कोटपल्लीवार ने कनॉट प्लेस के जैन चावल शॉप में दिवाकर और मुन्ना से मुलाकात की थी। बोगस उम्मीदवारों का इंतजाम करने के लिए उन्हें एक लाख रुपए भी दिए थे। बताया जाता है कि दिल्ली की टीम ने Nagpur में सेटिंग करने वाले उम्मीदवारों के परिजनों के बयान भी दर्ज किए हैं। संदेह है कि इसी तरह और भी उम्मीदवारों के लिए सेटिंग की गई है।
करीब 9 वर्ष पूर्व Nagpur शहर के वर्धा रोड में अजनी टी पॉइंट पर बना नगर घड़ी क्लॉक टावर अब तक बंद ही पड़ा हुआ है। गुरुवार को इसके नीचे उग आई झाड़ियों और खरपतवारों की सफाई कर ही महानगर पालिका प्रशासन ने अपने कर्तव्य की इतिश्री समझ ली। वर्षों से इस घड़ी के कांटे दो बजकर दस मिनट पर अटके हुए हैं। किसी को इसे आगे बढ़ाने की चिंता नहीं है। 50 लाख की लागत से 21 मीटर ऊंचे बने इस क्लॉक टावर की दुर्दशा हो रही है और संबंधित विभाग सोया पड़ा है।
अजनी चौक पर बना यह टावर एक समय में लोगों के आकर्षण का केंद्र था, लेकिन अब कबाड़ हो रहा है। शहर की जनता से टैक्स के रूप में वसूले गए लाखों रुपए खर्च कर इस तरह बर्बाद करने का यह एक और उदाहरण है। तत्कालीन मनपा आयुक्त मनु कुमार श्रीवास्तव के समय सिटी में इस क्लॉक टावर की संकल्पना की गई थी। वर्ष 2001 में पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए 50 लाख रुपए की लागत से 21 मीटर ऊंचा यह टावर बनाने का निर्णय हुआ था। वर्ष 2003 में यह बनकर पूरा हुआ और फिर उद्घाटन के लिए कई महीनों तक अटकाया गया था। यह टावर हर घंटे अपनी खास ध्वनि से लोगों का ध्यान आकर्षित किया करता था, लेकिन अब यह बंद पड़ा हुआ है। टावर के नीचे ही बेहद खूबसूरत सजावट की गई थी। फवारा व रंग बिरंगी लाइटिंग के साथ ही लोगों के बैठने के लिए भी कुछ व्यवस्था थी। पूरे इलाके से शहरवासी शाम के वक्त यहाँ घूमने आते थे और फवारे से उड़ने वाले पानी का आनंद लिया करते थे। यहाँ की रंग बिरंगी लाइटिंग भी देखते ही बनती थी। अब यहाँ ध्वस्त पौधे, कचरा और नीचे जमा गंदा पानी ही नजर आता है। गुरुवार को दिखावे के लिए झाड़ियों की सफाई कर दी गई।
कोरोना की वजह से स्कूलों के साथ ही कॉलेज भी बंद है। अध्यापन से लेकर परीक्षा तक ऑनलाइन ही ली जा रही है। इस बीच उप मुख्यमंत्री अजीत पवार ने संकेत दिए हैं कि यदि राज्य में स्थिति ठीक ठाक रही तो 2 अक्टूबर से कॉलेज शुरू हो सकते हैं। इस संबंध में कोरोना प्रादुर्भाव को लेकर समीक्षा की जाएगी। अंतिम निर्णय मुख्यमंत्री ही लेंगे।
कोरोना की वजह से कॉलेज बंद होने से करीब 18 महीनों से छात्र ऑनलाइन क्लासेस के साथ ही ऑनलाइन परीक्षा भी दे रहे हैं। अब स्थिति ये हो गई है कि छात्रों के साथ ही प्राध्यापक भी परेशान हो गए हैं। फिलहाल राज्य के कुछ जिलों को छोड़ दिया जाए तो बाकी जगह कोरोना की स्थिति नियंत्रण में है। Nagpur जिले में पिछले महीने भर से सामान्य हालत बने हुए हैं। इतना ही नहीं, मरने वालों की संख्या भी कम हो चुकी है। तीसरी लहर की संभावना व्यक्त की गई थी, लेकिन अब विशेषज्ञ भी मान रहे हैं कि अप्रैल मई जैसे हालात नहीं बनेंगे। गुरुवार को एक प्रसार माध्यम से चर्चा के दौरान उप मुख्यमंत्री अजीत पवार ने कहा कि सरकार 2 अक्टूबर से कॉलेज खोलने पर विचार कर रही है। वैसे भी 18 वर्ष आयु वाले अधिकांश युवाओं को पहला टीका लग चुका है। वहीं कॉलेजों के टीचिंग और नॉन टीचिंग स्टाफ का भी टीकाकरण बढ़ा दिया गया है। फिलहाल सभी परिस्थितियों की समीक्षा की जा रही है। वहीं स्कूलें दिवाली के बाद से खोलने की बात कही है। कॉलेज खोलने के बारे में अंतिम निर्णय मुख्यमंत्री ही लेंगे। अजीत के इस बयान से एक बार कॉलेज खुलने की उम्मीदें जागी है।
तो VKB NEWS के सुबह के प्राइम टाइम में अब तक के लिए इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी। देखते रहिए VKB NEWS. नमस्कार।